सीसी टीवी में देखिए किस तरह से खड़ी स्कूटी से चोर पैसे लेकर फरार होते हैं पालगर जीले के मानिक पुरपुलिस थाने अंतरगत एकसिस बेंक से पैसे निकल कर बहार आते ही जपट मार गैंके सदस्यों ने उस महिला का पीछा किया जैसे महिला ने कुछ कम के लिए अपनी स्कूटी कड़ी किया वैसे चोर स्कूटी कड़ी की खोल कर दो मिनट में पैसे और मुबाइल लेकर बदमाश फरार होगे ऐसी बरती वारदातों के वजह से नागरिक भाया भीत हो गए है यह है आफाज मीर और अलफिया मीर दमपती जिन है अभी भी अपने पैसे और मुबाइल जाने का दुख है अलफिया अपनी बीमार मा की इलाज के लिए एकसिस बेंक से एक लाख पाँच हजार रुपे निकाले और यमहा शोरूं के पास अपने स्कूटी खड़ी किया पहले से ही पीछा कर रहे जपट मार गैंके सदस्या आये और चंद मिंटों में पैसे वाला पस और मुबाइल लेकर रह हो गए यह पूरी वार्दा तीसरी आख में किद हो गया मगर पुलिस अभी भी हाथ पर हाथ धरे बैठी है मानिकपूर पुलिस के टालमटोल रवया ऐसे मीर परिवार को नहीं लगता कि उनके मेहनत के पैसे उन्हें मिलेंगे यहां पर एक सारा इंसिडिंट हुआ है तो मैं वहां पर जब गया तो मैंने चेक किया सब्विच तो वहां पर बहुत सारे ऐसे शॉप्स है बहुत सारे एसे यहां सारे रेस्टारौंट से जहां कैमरास मगर प्लीस ने वहां पर पुछ चेक नहीं किया था इन फेक्क मैंने कुछन को बोला भी था कि यहां पर कोई क्याया राच एहां पर सेवंटीें को ​​पना करका होगा है तो लोग ने कई यहां पर कोई नहीं क्या बेदा तो उसके बाद मैंने क्युन tills महांगा था मैंने का यह 17 को एक इंस्टेंट हुआ तो वो लोग ने का कि हमारे पास 15 डेज का ही बैक अप है तो वह फोटेज मेरे को नहीं मिल पाई तो कि वह फोटेज अगर मिल जाती प्रॉपली कैमरा चेक हो जाता तो बाइक का नंबर के अगर आ जाता केस खतम क्यों हो जाता क्योंकि सारा मिल जो कुछ भी था बैक का नंबर के अगर क्लियर ली के आता बुलीश ने जो हमें फोटेज दी है वो पूरा बलर है उसमें कुछ नहीं है और एक एक कैमरा की फोटेज है वीडियो है वो है और उसके बाद इतने सारे कैमरा वहाँ पर लाइन में एक भी कैमरा चेक प्रॉपरली नहीं हुआ है और इंफेक्ट वहाँ पर गया भी नहीं है कोई कि पूछताज करने के लिए कि यह बाई ऐसाइसे कि वहाँ पर क्या कर यह लोग जातें बाइक का नंबर आता शायद आज केस खतम हुआ क्यों होता आज नहीं मलब दो महीने पहले ही केस ख कि मलब वह बता भी नहीं रहे कि मलब वह फाइल में कहां पर कहां था कि लोग ने देखा है